तो दोस्तों, इस समय मेरे पास जो कमेंट्स आ रहे हैं वो बीजों के अंकुरण को लेकर आ रहे हैं और बहुत सारे किसान भाइयों के यही कमेंट्स आ रहे हैं ज़्यादातर कि सर हमारा जो सब्जियों का बीज है, चाहे वो किसी भी तरह की सब्जियां हों या तरबूज का बीज हो, वो अंकुरण बहुत धीरे हो रहा है या हो नहीं रहा है। काफ़ी दिनों से पंद्रह पंद्रह दस दस दिन से अंकुरण उनका नहीं हो रहा है। कई किसान भाइयों के तो बीस बीस पच्चीस पच्चीस दिन हो गए उनको अंकुरण उनका नहीं हो रहा है और कमेंट्स करके वो पूछ रहे हैं कि अब उनका अंकुरण होगा या नहीं होगा। तो चलिए मैं आपको एक दिखाता हूँ प्रैक्टिकली अपने खेत में भी इस तरह की जो प्रॉब्लम आई है। इस पर मैंने दोस्तों एक प्रॉपर वीडियो भी बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि एक बार जो बीज का अंकुरण रुक जाता है तो मतलब उसका फिर जर्मिनेशन बहुत धीरे होता है, कितना समय ले लेता है वो मैं आपको अभी आगे वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने प्लॉट में। तो दोस्तों यहाँ पर हमने Crop कवर के द्वारा ये खेती की गई है और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ बीज जो है, इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कब और कितने दिनों में बीज निकलता है या निकलता है भी या नहीं निकलता है एक बार अंकुरण होने के बाद में। यहाँ पर आपको मैं शुरू से इस लाइन में दिखाता हूँ। सबसे पहले प्लांट दिखा देता हूँ क्योंकि किसी भी कार्य को करने से पहले अच्छे दर्शन ज़रूरी है। तो आप इस प्लांट को देख लीजिए। अभी ये एक प्लांट है यहाँ पे, इसकी साइज़ देख लीजिए कितने दिनों का हो सकता है, ये आपको देखकर अंदाज़ा हो गया होगा कि यहाँ पर सीड सोइंग है वो कितने दिन पहले की गई थी। प्लांट आप अच्छी तरह देख पा रहे हैं कितना बड़ा प्लांट है। अब यहाँ पे आप देखिए इस पूरी लाइन में आपको कहीं कोई प्लांट नज़र नहीं आएगा। और उसके बाद में एक बार यहाँ पे देखिए आप आगे तक आपको मतलब कहीं भी यानी, और यहाँ पे देखिए आप खरपतवार भी बड़ा बड़ा हो गया है इन हॉल में। और खरपतवार को निकाल के भी क्या करें क्योंकि इसके अंदर कुछ है ही नहीं। लगातार आपको इसमें कुछ भी नहीं दिखाई देगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में। यहाँ पे एक प्लांट आपको मैं और दिखाऊंगा कितनी देर से दिखा है। दूसरा प्लांट, इसकी भी आप ग्रोथ देख लीजिए। अगर इसके साथ सारे बीज अंकुरित हो जाते तो आज हमारी Crop कुछ इस कंडीशन में होती। यहाँ पे देखिए, और इनका अंकुरित ना होने का एक ही कारण है, वो है टेम्परेचर सही नहीं होना। धूप भी नहीं निकली थी और टेम्परेचर भी कुछ अच्छे नहीं थे। एक प्लांट ये मिला है और यहाँ पे एक प्लांट आप ये देख सकते हैं। बाकी आप पूरी लाइन में अगर आगे तक चलें तो करीब एक दो प्लांट आपको और नज़र आ सकते हैं, बाकी इससे ज़्यादा प्लांट यहाँ पे नहीं है दोस्तों। एक प्लांट यहाँ पे ये है। दोस्तों कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे एक बार अगर बीज का जर्मिनेशन रुक जाता है तो फिर अंकुरण होना उनका मुश्किल हो जाता है। और समय आपको बताऊं कितना ले सकता है, करीब एक महीने तक का समय भी ले सकता है।
इस Crop को आज करीब महीना भर होने वाला है, क्योंकि 27 दिसंबर का सीड सोविंग किया हुआ है ये, और 27 जनवरी अभी आने वाली है, तो करीब महीना दो चार दिन घटे हैं, बाकी करीब करीब महीना ही मानो आप हो गया इसको, और बीज अंकुरण इनका अभी तक नहीं हुआ है। अभी आज करीब काफ़ी दिनों से धूप निकली है, तो हम इसका क्या करेंगे अभी कि एक दो दिन और वेट करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, उसके बाद यहाँ पे दूसरे सीड जो है वो लगाए जाएंगे। तो इसके लिए दोस्तों हमने क्या किया है, अभी हमने जो है यहाँ पर इसके लिए नर्सरी तैयार कर ली है प्रो ट्रे में, तो अब हम उनका जो है ट्रांसप्लांट यहाँ पे कर देंगे।